तो हेलो गाइस वेलकम बैक टूर योट्यूब चैनल तो फ्रेंस आज की इस वीडियो में हम लोग बात कने वाले 1 प्लस 9 प्रो के बारे में इस स्मार्टफोन की काफी ज़ादा लिक्स बाहर निकल के आचुकी है और साथी साथ आज की इस वीडियो में मैं आपको इस स्मार्टफोन का फर्स लुक बताने वालो जो कमपनी से एक पोस्टर बाहर निकल के आचुका है और इस स्मार्टफोन में काफी जबदर स्पेसिफिकेशन देखने को मिल जाते है इस प्राइस में और मज़े की बात यह देखने को मिल जाती है इस smartphone में आपको snapdragon का callcom का triple 8 वाला प्रोसेसर देखने को मिल जाता है और 120Hz का refresh rate देखने को मिल जाता है पूरा बात करेंगे इस smartphone के बारे में detail में और पूरा बात करेंगे इस smartphone के launching date और price के बारे में और first look में आपको बताऊंगा उसे पहले अगर नहीं कि इस video को like तो कर लीजेगा और साथी साथ channel को ज़रू subscribe कर लीजेगा तो चलिए शुरू कर लेते हैं इस video को तो फ्रेज में आपको पहले बाता आया था इस smartphone का में आपको first look बाताने वालो इन सब बातों को side में रखते हो बात कर ले इस smartphone के display के बारे में तो इस smartphone में 6.7 inch की full screen आपको AMOLED पैनल देखने को मिल जाने वाला है और साथी साथ 120 Hz का refresh rate देखने को मिल जाएगा और यहां पर काफी मज़े की बात यह देखने को मिल जाती है कि इस smartphone में आपको snapdragon का callcom का triple 8 वाला processor देखने को मिल जाता है केने का मतलब है यह smartphone 5G को तो support करेगा लेकिन इस smartphone में processor काफी आपको heavy देखने को मिल जाएगा बात कर ले इस smartphone के performance की बारे में तो इस smartphone की performance आपको काफी जबर्दस देखने को मिल जाने वाली है गेमिंग में आपको कोई ज़्यादा तकलिफ नहीं होगी और 1 प्लस 8 प्रो से 1 प्लस 9 प्रो आपको काफी ज़्यादा powerful smartphone देखने को मिल जाएगा चलिए इन सब बातों को साइट में रखते वे बात कर लेते इस smartphone के battery के बारे में तो इस smartphone में battery देखने को मिल जाएगी minimum आपको 5000 image की बड़ी battery आपको इस smartphone में देखने को मिल जाएगी लिक्स के मुताबित और साथी साथ आपको 65 watt का fast charger देखने को मिल जाएगा और काफी अच्छी बात ये देखने को मिल जाती इस smartphone में आपको wireless charger का भी इस smartphone में support देखने को मिल जाएगा जो 45 watt का होने वाला है केने का मरले fast charger को तो support करता ही है लेकिन wireless fast charger भी आपको देखने को मिल जाने वाली है 45 watt की और इस smartphone में end display fingerprint और face unlocker options जरूर देखने को मिल जाएगा जो काफी ज़्यादा fast होने वाला है और one plus के smartphone में end display fingerprint हमेशा काफी fast होता है तो friends हम लोग ने इस smartphone के main highlight के बारे में अभी तक बात नहीं की है जो इस smartphone का camera होने वाला है इस smartphone में आपको back side में licks के मताबिट caught camera setup देखने को मिल जाएगा जो main camera होने वाला है 64 megapixel का और selfie camera आपको देखने को मिल जाएगा 32 megapixel का एक infinity o display camera आप भोल सकते हो तो friends बात कर ले इस smartphone के price के बारे में और launching date के बारे में तो ये smartphone आपको इंडिया में देखने को मिल जाएगा 60,000 to 55,000 के बीच में ये smartphone आपको इंडिया में देखने को मिल जाने वाला है और बात कर ले इस smartphone के launching date के बारे में तो ये smartphone आपको March के starting के माईने में देखने को मिल जाने वाला है आपको March तक वेट कर लेना ये smartphone आपको इंडिया में देखने को मिल जाएगा और ये smartphone value for money smartphone होने वाला है तो friends अगर आपके मन में कोई भी doubt है कोई भी सवाल है और ये smartphone जब भी launch होगा मैं आपको ज़रूर इंफर्म कर दूँगा और हो सके इस smartphone की unboxing और first look मेरे YouTube चैनल पर में ज़रूर upload करूँगा क्योंकि आपको सबसे पहले notification देखने को मिल जाए अगर नहीं कि इस video को like तो कर लीजेगा किसके लिए wait कर रहे तो फटा फट लाइक कर लीजेगा और साथी साथ चैनल को ज़रूर सबस्क्राइब कर लीजेगा क्योंकि unboxing डालो आपको सबसे पहले notification देखने को मिल जाए तो ज़रूर मेरा चैनल सबस्क्राइब कर लीजेगा उमीदे कर लोगे तो फिर मिलेंगे ऐसे कोई अगले वीडियो में तब तक के लिए bye bye and text के